दोस्तों, अगर आप अपना ईमेल आईडी और अपने ईमेल आईडी का Password दोनों भूल चुके हैं और आप उसको रिकवर करना चाहते हैं, किसी मोबाइल में लॉगिन करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना ईमेल आईडी और अपना Password दोनों कैसे रिकवर कर सकते हैं। ईमेल आईडी और Password रिकवर करने के लिए Gmail को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पे गॉट it पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड एन ईमेल एड्रेस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन मिल जाएगा, आपको गूगल पे क्लिक करना है। गूगल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना है जो कि आपको याद नहीं है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे फॉरगॉट ईमेल पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको अपना वो मोबाइल नंबर डाल देना है जिस पे आपने अपना ईमेल आईडी बनाया था। तो यहाँ पे दोस्तों अपना मोबाइल नंबर डाल के उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे नाम डालने के लिए आएगा। ऊपर आपको फर्स्ट नेम अपना डालना है, यानी कि अपना नाम डाल देना है, और उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे सरनेम डाल देना है। डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगा। होने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पे इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपने अपने मोबाइल का जो नंबर डाला था उस नंबर पे एक कोड आएगा, उस कोड को आपको कॉपी करना है और उसके बाद यहाँ पे लाके पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैं दोस्तों अपना वो कोड पेस्ट कर दिया हूँ। पेस्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो पुराना वाला Gmail आईडी था जिसका मैं Password भूल चुका था ऊपर आ चुका है। इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको Password डालना है। जब आपको ईमेल आईडी नहीं याद है तो Password कहाँ से याद होगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे फॉरवर्ड Password पे क्लिक कर लेना है। फॉरवर्ड Password पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आप अपना लास्ट Password जो डाले थे वो आपको यहाँ पे डालना है। तो आपको लास्ट Password भी कहाँ से याद रहेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, ट्राई अनदर वे पे क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको एक नया Password क्रिएट करना है जो कि स्ट्रॉन्ग Password होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग Password का मतलब है कि दोस्तों आपका कुछ लेटर जो है कैपिटल में होना चाहिए, कुछ लेटर स्मॉल में होना चाहिए, कुछ नंबर होने चाहिए और कुछ सिंबल होने चाहिए। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पे भी आपको वही Password डाल देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली चेंज Password पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका यहाँ पे Password चेंज हो जाएगा। अब सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आना है, यस I am in पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको एग्री पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ी देर के लिए प्रोसेसिंग होगा। होने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे नीचे आना है, स्क्रॉल डाउन करके। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे जो पुराना ईमेल आईडी था जिसका आप Password और उसका ईमेल आईडी भूल चुके थे, यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। तो अब दोस्तों मैं यहाँ से इसको बैक कर लेता हूँ। बैक करने के बाद मैं अपने सेटिंग में जाके आपको दिखाता हूँ कि आपका जो ईमेल आईडी पुराना वाला था जो आप भूल चुके थे वो आपके मोबाइल में लॉगिन हुआ है कि नहीं। तो पहले यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आना है और उसके बाद गूगल पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करके उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मेरा ईमेल आईडी था वो यहाँ पे आ चुका है।
तो इस तरह से दोस्तों आप अपने किसी भी पुराने ईमेल आईडी को रिकवर कर सकते हैं जिसका Password और ईमेल आईडी आप भूल चुके हैं। तो अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं इस ईमेल आईडी के साथ में जो मेरा यूट्यूब का चैनल था वो भी मैं भूल चुका था, वो भी समझ लो डिलीट हो चुका था, अब वो भी यहाँ पे वापस आ चुका है। तो चलो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को PLEASE LIKE करके चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, BELL ICON को प्रेस करना ना भूलिएगा। मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।